नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में एक चर्चा चल रही है कि अभी राजस्थान पुलिस एसआई की भर्ती का आपका नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे कि राजस्थान पुलिस एसआई का आपका Selection Process क्या है, राजस्थान पुलिस एसआई का आपका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, राजस्थान पुलिस एसआई का आपका Syllabus क्या होगा, राजस्थान पुलिस एसआई की आपकी Salary क्या होगी, टॉपिक वाइज इसकी Syllabus के बारे में जानेंगे और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट नहीं, वो सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम क्लियर करेंगे। अगर फिर भी कोई जानकारी छूट जाती है तो आपको क्या करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं। अगर फिर भी कोई जानकारी आपके समझ में नहीं आती है तो आपको नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं, आपकी समस्या का जल्द से जल्द क्या है हल बताया जाएगा, यानी आपके डाउट है वो क्लियर किए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। आज की जानकारी किस चीज़ के बारे में है, राजस्थान पुलिस SI भर्ती 2021 नोटिफिकेशन आपका जल्द ही अभी जारी होने वाला है। जल्द ही राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी आरपीएससी राजस्थान पुलिस भर्ती बोर्ड में सहायक निरीक्षक यानी सब इंस्पेक्टर की भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी करेगा। इस अधिसूचना के अनुसार आरपीएससी द्वारा राजस्थान पुलिस भर्ती बोर्ड में सहायक निरीक्षक भर्ती यानी आरपीएससी एस RPSC पुलिस एसआई भर्ती के लिए 621 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। इसलिए कुल पदों की संख्या अब 1132 हो जाएगी, क्योंकि 511 पदों के लिए पहले भी आवेदन मांगे जा चुके हैं और 621 के लिए अब मांगे जाएंगे। तो आपकी जो परीक्षा होगी वो 1132 पदों के लिए क्या है परीक्षा हुई टोटल। योग्य और इच्छुक उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से राजस्थान पुलिस एसआई रिक्वायरमेंट 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। यहाँ हम Rajasthan police sub inspector vacancy online form 2021 के अन्य विवरण जैसे कि इसके लिए आयु सीमा क्या होगी दी गई है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं वैकेंसी डिटेल के बारे में। वैकेंसी डिटेल के बारे में अगर बात करें तो कैटेगरी वाइज आपको अगर वैकेंसी डिटेल देखनी है तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, वहाँ पे आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिया हुआ उस पर देख सकते हो। वैसे अगर बात करें तो पोस्ट का नाम सब इंस्पेक्टर है और टोटल पोस्ट आपकी 1132 है, यानी 621 पदों के लिए अब आवेदन मांगे जाएंगे और 511 पदों के लिए पहले ही मांगे जा चुके हैं, वो भी साथ में जोड़कर इसकी भर्ती कंप्लीट की जाएगी।
चलिए बात कर लेते हैं इन पदों के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, यानी राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। तो उम्मीदवार के पास किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। दूसरा आपको क्या है, राजस्थानी संस्कृति का आपको ज्ञान होना चाहिए और साथ में आपको हिंदी में क्या है, देवनागरी लिपि में कि आपको ज्ञान होना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको अगर पता है, योग्यता रखते हो आप इस चीज़ की, आपके पास डिग्री है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। चलिए बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। एज लिमिट के बारे में अगर बात करें तो मिनिमम आपकी एज है वो बीस वर्ष है, मैक्सिमम आपकी पच्चीस वर्ष है। इसके अलावा आपको सरकारी नियमों के अनुसार आपको आयु में छूट भी दी जाएगी। तो चलिए बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो आरपीएससी यानी राजस्थान पुलिस एसआई का आपका जो नोटिफिकेशन की रिलीज डेट रिलीज करने डेट है वो अभी आपको जल्दी बता दी जाएगी। RPSC SI online form start होंगे, उसकी डेट भी जल्दी बताई जाएगी आपको। Rajasthan police SI online form की लास्ट डेट क्या होगी वो भी हम डिस्कस करेंगे। राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर का एग्जाम डेट क्या होगी वो भी आपको क्या है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें बता दी जाएगी, यानी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ें अपडेट कर दी जाएगी। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में। एप्लीकेशन फीस क्या होगी आपकी, जनरल ओबीसी और एमबीसी के लिए चार सौ रुपये की। जब नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें जो बातें होंगी वो आपको अपडेट कर दी जाएगी। तो आपको फीस का भुगतान ऑनलाइन माध्यम से करना होगा, जैसे कि नेट बैंकिंग हो गया, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड हो गया, या फिर आप ई मित्र के द्वारा भी अपनी फीस का भुगतान है वो कर सकते हो। चलिए बात कर लेते हैं राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर यानी राजस्थान पुलिस एसआई का जो आपका Selection Process है वो क्या होगा। तो इसमें होगा रिटन टेस्ट होगा, फिजिकल एंड मेडिकल टेस्ट होगा यानी पीईटी एंड पीएमटी होगा और इंटरव्यू होगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं आपका जो रिटन एग्जाम होगा, ऑफलाइन परीक्षा होगी आपकी, उसका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, यानी Rajasthan police SI exam pattern यानी आरपीएससी पुलिस सब इंस्पेक्टर का आपका जो एग्जाम पैटर्न वो क्या होगा। तो इसमें आपके दो सब्जेक्ट होंगे, जनरल हिंदी और general knowledge and general science. दो दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा दोनों के लिए। दो सौ दो सौ आपका नंबर यानी दो सौ दो सौ नंबर के दोनों पेपर होंगे। तो इस तरह से आपका चार सौ नंबर का पेपर होगा लिखित परीक्षा वो। और इसमें क्या है, पेपर आपका ऑप्शनल टाइप का होगा, यानी जो आपको बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, चार चार आपको ऑप्शन दिए होंगे। प्रश्न पत्र दोनों भाषाओं में होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। परीक्षा वो ऑफलाइन होगी। और सबसे बड़ी बात है कि बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आया क्या सर इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी राजस्थान पुलिस एसआई के पेपर में नेगेटिव मार्किंग होगी। हाँ जी बिल्कुल होगी। इसमें आपकी एक बटे तीन अंक का वो नेगेटिव मार्किंग होगी।
तो आपको इस चीज़ का भी खास ध्यान रखना है। चलिए बात कर लेते हैं जो आपका Syllabus क्या है। Rajasthan police SI general Hindi syllabus क्या होगा। तो Syllabus के बारे में अगर बात करें तो हिंदी व्याकरण आएगी, इसमें पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द और इसमें देश विदेश शब्द भी आएंगे, लोकोक्तियाँ, मुहावरे, वाक्यांश के लिए एक शब्द, वाक्य शुद्धि, शब्द शुद्धि, काल, संधि विच्छेद, समास। और आपको सबसे बेस्ट इस उसमें सारी हिंदी क्या क्या है, चालीस क्वेश्चन डेली करवाए जाते हैं आपको। और आपको साथ में क्या करना है, आरपीएससी आपका जो सेकंड ग्रेड का जो हिंदी का टीचर का जो पेपर होता है वो बुक आप साथ में पढ़ लें और तो आप क्या है आराम से हिंदी का पेपर वो पास कर जाओगे। बाकी आपकी क्लासेस चल रही है और आगे भी क्या आपको क्लासें प्रोवाइड करवाई जाएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं आरपीएससी यानी police SI general knowledge and general science syllabus क्या होगा आपका, यानी राजस्थान पुलिस का जो सब इंस्पेक्टर का जनरल नॉलेज और जनरल साइंस का जो Syllabus है वो क्या होगा। तो इसमें आएगा आपसे history, art, culture, literature, tradition and heritage of Rajasthan, Indian history, geography of world and India, geography of Rajasthan, Indian constitution, political system and governance, political and administrative system of Rajasthan, economic concept and Indian economic, economic of Rajasthan, science and technology, reasoning and mental ability, current affair. तो इसमें मैं आपको जो राजस्थान जीके का आपका जो Syllabus है वो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से टॉपिक आएंगे इसमें। तो जियोग्राफी ऑफ राजस्थान में क्या क्या पूछा जाएगा आपसे, इसमें पूछा जाएगा board, physical feature and major physiographic divisions, nature resource of Rajasthan, climate, nature, vegetation, forest, wildlife and biodiversity, फिर major irrigation project, mine and minerals, population, major industry and potential for industrial development. तो ये हो गया आपका इकोनॉमिक्स से, इससे जियोग्राफी से संबंधित। चलिए अब बात कर लेते हैं इकोनॉमिक्स ऑफ राजस्थान से क्या क्या पूछा जाएगा। तो इसमें आपका पूछा जाएगा macro overview of economic resource, major development projects, programmes and scheme, government welfare scheme for S T, S C backward class और minorities, disable person, destitute women, children, old age people और फार्मर एंड लेबर्स। तो ये हो गया आपका इकोनॉमी से संबंधित। चलिए अब बात कर लेते हैं रीजनिंग एंड मेंटल एबिलिटी से क्या क्या पूछा जाएगा। इसके आपके लगभग पांच से सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोनों पोर्शन से। लॉजिकल रीजनिंग में क्या क्या पूछा जाएगा आपका, तो इसमें आएगा statement and assumption, statement and argument, statement and conclusion, course of action और एनालिटिक रीजनिंग।
मेंटल एबिलिटी में क्या क्या पूछा जाएगा आपसे? Number series, letter series, odd man out, coding decoding, problem relating to relation, shape and their sub section. फिर आती है आपकी बारी बेसिक न्यूमरेसी की, तो इसमें आएगा elementary knowledge of mathematical and statistical analysis, number system, order of magnitude, ratio and proportion, percentage, simple and compound interest, data analysis, table, bar, diagram, line graph और पाई चार्ट। तो यह आएगा आपका मेंटल एबिलिटी और रीजनिंग का Syllabus. चलिए बात करते हैं करंट अफेयर में क्या क्या पूछा जाएगा। करंट अफेयर में पूछा जाएगा major current event and issue of state Rajasthan के, नेशनल और international importance, person and place in recent news, यानी आपका जो करंट में अभी जो आपके इंपॉर्टेंट पर्सन यानी महत्वपूर्ण व्यक्ति जो चल रहे हैं वो स्थान पूछ लिए जाएंगे, game and sports related activity. तो चलिए बात कर लेते हैं, जब आपका रिटन एग्जाम हो जाएगा तो आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट यानी पीएमटी में क्या क्या होगा आपका, तो इसमें हाइट होनी चाहिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर मेल की, सेंटीमीटर फुलाना होगा तो आपकी छियासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो इसमें फीमेल की क्या है, चेस्ट मांगी नहीं है इसमें। हिल एंड ट्राइबल एरिया से उम्मीदवार क्यों चाहिए, वो 160 सेंटीमीटर और चेस्ट उन्यासी से चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी मिनिमम आपकी 79 होनी चाहिए अगर आप पहाड़ी क्षेत्र से आते हो तो। महिला उम्मीदवारों का वजन है वो साढ़े सैंतालीस किलोग्राम होने चाहिए, यानी कि जो मेल की हाइट है वो सॉरी मेल का वेट है वो हाइट के अकॉर्डिंग नापा जाता है, जबकि महिलाओं का जो महिला उम्मीदवार है उनका वजन है वो आपका साढ़े सैंतालीस किलो होना चाहिए मिनिमम, सॉरी मैक्सिमम। चलिए बात कर लेते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में, यानी पीईटी के बारे में। शारीरिक दक्षता परीक्षा सौ अंकों की होगी और 50% अंक हासिल करने वाले उम्मीदवार चयन करने के लिए पात्र होंगे। तो इसमें क्या क्या होगा, इसमें होगा आपका 100 मीटर की रेस जो 40 नंबर की होगी, 14 से 16 सेकंड में आपको क्या इसको पूरा करना है मेल मेल कैंडिडेट को, फीमेल को 17 से 19 में, और इसके अलग अलग नंबर होते हैं। अगर आप चौदह में चौदह सेकंड में पूरा करते हो तो आपको 40 नंबर मिलेंगे, 15 में करते हो तो 30 मिलेंगे, 16 में करते हो तो 20 मिलेंगे। इस तरह से कि आपको नंबर निर्धारित किए गए हैं, वो सारी बातें आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन उसमें पता चल जाएगी। चिनिंग अप कितनी है, 30 नंबर की की जाएगी, 5 से 7 हैवी लगानी आपको जेंट्स को यानी मेल को, और फीमेल को 3 से 5। लॉन्ग जंप होगा आपका 30 नंबर का, 13 से 15 फीट या फिर इससे ऊपर का लगाना आपको, यानी 13 से 15 फीट तो है ही है, मिनिमम आपका 13 फीट होना चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए। फीमेल के लिए 11 से 13 फीट के आपको लॉन्ग जंप लगाना है। इसके अलावा और एक्टिविटी है वो आपको नोटिफिकेशन में चेक कर लेना। अब बात कर लेते हैं इंटरव्यू, यानी राजस्थान पुलिस एसआई का इंटरव्यू क्या कैसा होगा।
के बारे में या फिर खुद के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज है तो आपका काम आराम से चल जाएगा। जितने भी करंट इवेंट हैं उनको अच्छी तरह से पढ़ें, राजस्थान के बारे में थोड़ी जानकारी रखें तो आपसे क्या इंटरव्यू में ये बातें पूछी जाएगी। तो अच्छी तैयारी करें, कॉन्फिडेंस अच्छा होगा तो आप आराम से इंटरव्यू पास कर लोगे। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा फाइनल तो आपकी Salary क्या होगी, यानी आरपीएससी पुलिस एसआई Salary बोले तो राजस्थान पुलिस की जो सब इंस्पेक्टर की Salary वो क्या होगी, तिरानवे सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस में बयालीस सौ आपका पे ग्रेड होगा। तो अच्छी Salary है इसमें, अगर आप योग्यता रखते हो तो आपको ये फॉर्म जरूर भरना चाहिए। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी जिसे मैंने आपको बताया कि अभी राजस्थान में राजस्थान पुलिस एसआई की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होने वाला है और इसमें हमने डिस्कस किया कि राजस्थान पुलिस एसआई का आपका Selection Process क्या है, आरपीएससी एसआई का आपका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, आरपीएससी एसआई का आपका Syllabus क्या होगा, आरपीएससी एसआई की आपकी Salary क्या होगी, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट बनी थी वो मैंने यहाँ पे क्लियर कर दी है। आशा करता हूँ मैंने आपको जानकारी दी, आपको समझ में आई है और अच्छी लगी है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना है ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाल जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी देख सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।